नमस्ते, स्वागत है आपका technicalsarthi चैनल में। आज के इस video me मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने SBI net banking में अपना profile password कैसे सेट कर सकते हैं। जब भी आप SBI net banking में अपनी पर्सनल डिटेल्स देखना चाहेंगे या फिर पर्सनल डिटेल्स में कोई चेंज करना चाहेंगे तब आपको profile password की आवश्यकता होगी। SBI net banking में profile password set करने के लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है।
यहाँ पर हमें सर्च बॉक्स में SBI net banking लिख के सर्च कर लेना है। इसके बाद हमें फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें कंटिन्यू टू login पर क्लिक करना है। इसके बाद हमें यहाँ पर यूज़र नेम, password और कैप्चा डाल के login कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर one time password OTP enter कर देना है, जो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल पर आ गया है। यहाँ पर OTP fill करने के बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें जो profile password set करने हैं उसका पेज यहाँ पर ऑटोमेटिक ओपन हो चुका है, यानी कि जो फर्स्ट पेज ही हमारा profile password set करने के लिए आ गया है। यहाँ पर हमें profile password एंटर कर देना है। बस ये इंश्योर करना है कि जो हमारे login password हैं वो profile password के सेम नहीं होना चाहिए, यानी यहाँ पर हमें इंश्योर करना है कि जो SBI net banking का जो login password है वो ही प्रोफाइल का password नहीं होना चाहिए। यहाँ पर हमें डिफरेंट password यूज़ करना है। यहाँ पर नए profile password एंटर करने के बाद नीचे भी confirm कर देना है, यानी कि सेम profile password यहाँ पर भी डाल देना है। profile password फिल करने के बाद हमें यहाँ पर एक हिंट क्वेश्चन मिलेगा जिसे हमें सेलेक्ट कर लेना है। कोई सा भी एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर आंसर डाल देता हूँ। ये जो हिंट क्वेश्चन है ये उस टाइम पे काम आएगा जब हम अपना प्रोफाइल का password भूल जाएंगे और इसी हिंट क्वेश्चन की मदद से अपना profile password नया सेट कर पाएंगे। यहाँ पर मैं अपना हिंट आंसर या password भी एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर हिंट आंसर फिल करने के बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो profile password है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है। दोस्तों, आप भी कुछ इसी तरीके से अपना profile password set कर सकते हैं, यानी कि अपना नया profile password बना सकते हैं। दोस्तों, इस video से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी या सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। Thank you so much for watching.